हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो में हम लोग समझेंगे कि communication होता क्या है। ठीक है, तो communication वर्ड जो होता है लगभग लगभग हर फील्ड में, चाहे बिजनेस वाले फील्ड हो चाहे पढ़ाई लिखाई वाला फील्ड हो, communication वर्ड हम लोग ज़रूर सुनते हैं और इसका बहुत ही अच्छा महत्व है। तो सीधा सा समझ लेते हैं कि communication होता क्या है। तो communication होता है बातचीत करना, यानी कि अपने मैसेज तक दूसरे तक पहुंचाना, वो होता है communication. ठीक है, इस तरीके से एक कोई सेंडर होता है, है ना, इस तरह से कोई बोलता है, कोई मैसेज भेजता है तो वो सेंडर होता है, और कोई उसे रिसीव करता है, यानी कि भेजने वाला और रिसीव करने वाला दोनों चीज़ होगा तो उसमें होता है communication. ठीक है, आ, देखते हैं आगे। Communication is the actionable transfer of information from one person, group or place to another by writing, speaking or using a medium that provide a means of understanding. तो इसमें ये कह रहा है कि communication क्या होता है कि दूसरे तक अपने इंफॉर्मेशन को पहुंचाना, और ये दूसरे तक क्या होता है, एक पर्सनल लोग भी हो सकते हैं, ग्रुप भी हो सकते हैं, या फिर एक जगह से दूसरे जगह तक मैसेज भेजाते हैं। अब मैसेज एक आदमी से दूसरे आदमी को कितने तरीके से दे सकते हैं, तो उसके कई तरीके हैं। तो या तो आप लिख कर भी मैसेज दूसरे को दे सकते हैं, और या फिर अपनी बात को दूसरे तक बोल के भी भेज सकते हैं, या फिर कोई दूसरा तरीका हो जिससे वो व्यक्ति सुनने वाला व्यक्ति समझ सके, यानी कि वो सारे तरीके इस communication में आते हैं। ठीक है, तो communication का सीधा सा मतलब क्लियर समझ में आ गया होगा, मैसेज का एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक जाना। अब हम लोग आगे समझेंगे कि communications के टाइप्स क्या-क्या होते हैं। ठीक है, तो अलग-अलग टाइप्स होते हैं, डिफरेंट टाइप्स होते हैं। तो पहला टाइप्स हम लोग देखते हैं वर्बल। वर्बल communication मतलब सीधा सा अगर मैं अगर हिंदी से लिखूँ तो इसका अर्थ होता है, इसका अर्थ होता है मौखिक। समझ में आया? मौखिक का मतलब होता है कि मुंह से बोलना। जब हम कोई मुंह से बोलकर किसी के दूसरे को हम कुछ बात बोलते हैं तो वो होता है वर्बल communication. ठीक है, तो बोलना वर्बल communication में आ गया। तो this is the verbal, this is the verbal spoken language and include not only the language and word spoken but the tone they are spoken in and cadence and speed as well as formal versus informal language. यानी कि जब मुंह से बोलकर हम दूसरे से बात करते हैं तो वो मौखिक हो गया, यानी कि वर्बल हो गया। अब जब बात करते हैं दूसरे से तो हमारे कोई ना कोई लैंग्वेज में बात करते हैं, या तो हम इंग्लिश, इंग्लिश में बात करते हैं, हिंदी में बात करते हैं, या फिर कोई भी लैंग्वेज हो हम बातचीत करते हैं, यानी कि बोलकर दूसरे तक मैसेज पहुंचाना, यही होता है वर्बल communication में। दूसरा टाइप होता है इसका non verbal communication. Non verbal communication में सीधा सा अर्थ होता है कि इसमें बोला नहीं जाता है, तो फिर कैसे किया जाता है? तो इस तरह के communication में क्या कहता है कि हम फेशियल एक्सप्रेशन, चेहरा के हाव भाव से, चेहरा के हाव भाव, हमारे जो भी जितना भी हाव भाव होते हैं, कोई भी तरीका हो सकता है। हम इशारे भी कर सकते हैं, अंगुली से, सर से इशारा कर सकते हैं। उससे इशारे से जब एक बार इशारा करके एक आदमी का बात दूसरा व्यक्ति समझ जाता है तो वो आता है नॉन वर्बल communication में, ठीक है। तो this type of communication include posture, posture भी हो सकता है, फेशियल एक्सप्रेशन होता है, आपका चेहरा का हाव भाव भी हो सकता है। उसके बाद काइनेटिक गेस्चर हो जाए क्या, उसके बाद होता है आई मूवमेंट हो गया, उसके बाद बिहेवियर हो गया, साथ ही पैरालिंग्विस्टिक यानी कि पीच, टाउन, वॉल्यूम, ये हम लोग जो बोलने का जो तरीका होता है कम ज़्यादा है ना। फिर अमेरिकन साइन लैंग्वेज होता है, यानी ये सारे चीज़ क्या होते हैं जिसमें बोला नहीं जाता, सिर्फ साइन लैंग्वेज का इस्तेमाल किया जाता है। वही साइन लैंग्वेज एक व्यक्ति का जो लैंग्वेज को दूसरा व्यक्ति समझ जाता है, इशारों को समझ जाता है, तो वो होता है नॉन वर्बल communication. तीसरा टाइप होता है विजुअल। विजुअल का मतलब होता है देखना, ठीक है, देखना, कोई चीज़ को देख, कोई चीज़ देख कर हम दिखा कर, देख कर या दिखा कर दूसरे को अपने बात को पहुंचाते हैं, तो वो विजुअल में आ जाएगा। अब सोशल मीडिया में होता है कि some social media has proved the world with the type of visual communication that has to connect us across the world, ठीक है। हम क्या करते हैं कि आप हम लोग देखते हैं इंस्टाग्राम देखते हैं, फेसबुक देखते हैं, या फिर और अदर सोशल मीडिया जैसे हम लोग यूट्यूब वगैरह देखते हैं, तो उसमें क्या करते हैं, अलग-अलग तरह के बातें सीखते हैं, है ना। कोई कुछ एक्सपर्ट कुछ बोल रहा होता है, या फिर कोई मूवी वगैरह देखते हैं, कोई सीरियल वगैरह देखते हैं, तो वो भी हमें कुछ सीख देता है। मूवी से भी हमें कुछ सीख मिलता है, तो वो क्या हो गया, विजुअल, किसी चीज़ को देखकर उस चीज़ को ग्रहण करते हैं, उस चीज़ को हम सीखते हैं, ठीक है। तो other kind of visual include sign and symbols that communicate a concept और use of audio visual aids of presentations. आप ये कभी देखते होंगे कोई अगर चित्र बना दिए, चित्र में हम अगर इस तरह का चित्र बना दिए कि उससे आदमी को समझ में आ रहा है कि इस तरह की पानी बचाना चाहिए। देखिए बस चित्र बना के हम बता बताते हैं कि पानी बचाना चाहिए, तो ये भी देख कर भी हम क्या करते हैं, उसके मैसेज को समझ जाते हैं, तो ये भी हो गया एक तरीके से विजुअल communication, ठीक है, यानी कि देख कर समझ आना ही विजुअल communication में आता है। उसके बाद आता है रिटर्न। तो रिटर्न फॉर्म क्या होता है, एक तरीके से क्या होता है कि किसी को चीज़ को अपने विचारों को लिख कर दूसरे तक पहुंचाया जाता है, तो ताकि दूसरा व्यक्ति समझ जाए, तो होता है रिटर्न communication, ठीक है। तो this is the communication that is Written in the form from email and the text to old fashioned pen and paper. अब जब लिखने वाला तरीका होता है तो पेन और पेपर का ही इस्तेमाल होता है, या फिर मोबाइल में या फिर कंप्यूटर में मेल लिख सकते हैं, मैसेज वगैरह लिख सकते हैं और वो दूसरे तक भेज देते हैं, ठीक है, ताकि दूसरा व्यक्ति समझ जाए। तो इस तरीके से रिटर्न communication इसमें होता है। नेक्स्ट हमारा प्रकार है एक्टिव लिसनिंग, ठीक है। एक्टिव लिसनिंग मतलब शांति से सुनना, किसी के विचारों को सुनना, वो होता है एक्टिव लिसनिंग। तो this is vital type of communication because it encourage and guide communication by reflecting back on what is being said and responding to the sender in thoughtful and deliberate manner to indicate that the receiver is truly listened to what is being communicated. आप समझिए कि आप, आप क्लास ले रहे हैं, आप स्कूल में क्लास कर रहे हैं, टीचर वहाँ पे लेक्चर दे रहा है, बाकी बच्चे अगर ध्यान से टीचर को देख रहा है, है ना, टीचर को देख रहा है, टीचर कुछ पूछ रहा है तो उसी अनुसार बच्चे रिस्पॉन्स दे रहे हैं, तो ये समझ में क्या आया कि टीचर के बाद सारे बच्चे ध्यान से सुन रहे हैं, तो वह हुआ एक्टिव लिसनिंग। या फिर कोई व्यक्ति कोई दूसरे व्यक्ति को कोई अच्छ-, अच्छी बात बता रहा है या फिर किसी टॉपिक पर लेकर बातचीत कर रहा है और दूसरा व्यक्ति अगर ध्यान से सुन रहा है तो इसका मतलब ये हुआ कि आपका बात वो बहुत अच्छे से ले रहा है, यानी कि communication जो है बहुत अच्छे से हो रहा है। तो यानी कि यही चीज़ हो गया आपका लिसनिंग, यानी कि एक्टिव लिसनिंग, ठीक है। तो आज के वीडियो हम लोग यहीं पर समाप्त करते हैं। उम्मीद है आप लोग को communication और उसके डिफरेंट टाइप्स के बारे में कंप्लीट आपको इस वीडियो में समझ में आया होगा। तो मिलते हैं आप लोग नए वीडियो में एक नए टॉपिक को लेकर।